हलो फ्रेंड्स वेल्कम टू प्राइश वेजुँ दोस्तो आज हम देखेंगे एंगल्स वर्कषिट दोस्तो यह कंप्लिट चेप्टर के उपर वर्कषिट है तो आपको यह कुछ सॉल करनी है और आपको देखना है कि आपके प्रेक्टिस एंगल्स में कितनी है तो चलो क्या क्या questions है इसमें फर्स्ट देखो दोस्तों complete the following table दोस्तों यहां पर हमें कुछ diagram दिये हुए हैं हमें उनके name of the angle लिखने हैं लिखने हैं और arms of an angle लिखने हैं तो यह आप जरूर लिखेंगे क्योंकि मैंने आपको यह सिखाया हुआ हैं दोस्तों और इसका explanation आप इसी channel में class 5 में जाके आप angles में जो related problem set हैं उसमें आप देख सकते हैं और समझ सकते हैं कि यह angles क्या हैं कैसे vertex निकालते हैं कैसे इनके arms of an angle लिखते हैं ओके next है draw and name the following angles with the help of a protractor दोस्तों मैंने आपको यह भी दिखाया था कि protractor के help से हम angles कैसे draw करते हैं तो यह हमें कुछ angles दिये हैं जैसे कि 180 degree, 105 degree, 45 degree, 85 degree, 100 degree और 160 degree तो आप यह जरूर प्रोट्रेक्टर के साहियता से आप यह draw करेंगे और आपके कितने answers आपको कुछ इसमें दिक्कते आ रही होगी तो आप मुझे comment करके बताओं मैं आपको फिर एक बार मैं आपको बताओंगी कि हम protractor के help से कैसे यह angles draw करते हैं next question है due to examples of perpendicular lines you can see in your environment दोस्तों हमारे आजू बजू में बहुत सारे चीज़ें होती रहती हैं बहुत सारे कुछ वसुएं होती हैं कुछ हमें दिखता हैं लेकिन हमने कभी उस angle से देखा नहीं तो आपको यह देखना कि हमारे environment में perpendicular lines में क्या है वो आपको देखना है और ढूंड निकालना है और उसके example सबको लिखने हैं दोस्तों मैंने आपके answers नहीं दिये हैं क्योंकि आपको यह खुद draw करना है तो मैं उम्मिद करती हूँ कि आप यह बराबर draw करेंगी क्योंकि आप उतने समझदार है ही और मैंने आपको बहुत अ और अगर यह वीडियो आपको पसंद आया होगा तो इसे like और share जरूर करना और हाँ दोस्तों अगर आपने अभी तक मैरे इस channel को subscribe नहीं किया है तो पहले मैरे इस channel को subscribe करो और बाजो में दी हुए bell icon पे भी click करो तो दोस्तों इस video को देखने के लिए और सुनने के लिए ध